हालेलुया। सबको जय मसीह की। स्वागत है आप सबका मेरी भविष्यवाणी की पुस्तक में। रोज के पवित्र वचन को सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Holy Ghost Productions को और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सेट करें। आइए मेरी भविष्यवाणी की पुस्तक से आज के पवित्र वचन को पढ़ते हैं, जो परमेश्वर के दास प्रेरित अंकुर यूसुफ नरूला जी के द्वारा लिखा गया है। आज का पवित्र वचन, परमेश्वर ने आपके लिए एक मंजिल रखी है। जिस तरह दूसरे शमूएल अध्याय 17 के 1 और 2 वचन में लिखा है, फिर अहीतोपेल ने अबशालोम से कहा, मुझे 12,000 पुरुष छांटने दे और मैं उठकर आज ही रात को दाऊद का पीछा करूंगा। जब वह थका मांदा और निर्बल होगा तब मैं उसे पकड़ूंगा और डराऊंगा, और जितने लोग उसके साथ हैं सब भागेंगे, मैं राजा ही को मारूंगा। मेरे प्रियो, आप जानते हैं कि परमेश्वर ने आपके लिए एक मंजिल को रखा है, लेकिन अगर आपकी प्रार्थना वाली ज़िंदगी थकी मांदी है तो आप उस मंजिल को कभी भी हासिल नहीं कर सकते। मेरे प्रियो, जब हम बाइबल में 2 शमूएल की किताब में 17 अध्याय को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है कि जब दाऊद अबशालोम से भागा जाता था तो एक व्यक्ति जिसकी सलाह परमेश्वर की सलाह के बराबर होती थी, उसने कहा कि मैं 12,000 पुरुष छांट कर आज ही रात दाऊद का पीछा करूंगा और जब वह थका मांदा होगा तब मैं उसे डराऊंगा और उसे मार दूंगा। मेरे प्रियो, उसने दाऊद को उस समय मारने की सोची जब वह थका और मांदा था और निर्बल था। उसी तरह शैतान भी आपके जीवन में तब हमला करता है जब आपका प्रार्थना वाला जीवन थका मांदा और निर्बल होता है। यानी शैतान भी आप पर तब हमला करता है जब आप आत्मिक रूप से थके और निर्बल होते हैं। इसलिए आपकी प्रार्थना वाली ज़िंदगी हमेशा मजबूत और गर्म होनी चाहिए ताकि शैतान आप पर हमला करने की सोच भी ना पाए। याद रखें, अगर आपकी प्रार्थना वाली ज़िंदगी कमज़ोर है, निर्बल है, तो आप अपनी मंजिल पर कभी नहीं पहुंच सकते। आपके जीवन की कोई भी परिस्थिति जो आपको डराती है, वह बीमारी, पैसे की तंगी, गरीबी, बच्चा ना होना, जिस दिन आप अपने आप को प्रार्थना में लेकर आएंगे, आपकी परिस्थिति अगर न भी बदलें लेकिन आपका डर जरूर ख़त्म हो जाएगा।
और शैतान भी यह जानता है कि अगर आप डरेंगे नहीं तो इसका मतलब है कि आप अपनी मंजिल के करीब पहुंच गए हैं। मेरे प्रियो, परमेश्वर के वचन जकर्याह 4:6 में लिखा है, ना तो बल से ना शक्ति से, परंतु मेरे आत्मा के द्वारा होगा। मुझ सेनाओं के यहोवा का यही वचन है। इस वचन के अनुसार आप अपनी मंजिल तक अपनी ताकत, अपने बल से नहीं, बल्कि परमेश्वर के अनुग्रह और उसकी सामर्थ्य के द्वारा ही पहुंच सकते हैं। यानी कि अगर आप शारीरिक रीति से बलवान हैं तो आत्मिक रीति से भी आपका परमेश्वर के बल, उसकी शक्ति को हासिल करना होगा। प्रार्थना के समय को और बढ़ाना होगा। मेरे प्रियो, आज लोग चाहते हैं कि वह उस मंजिल तक पहुंचें जो परमेश्वर ने उनके लिए रखी है, लेकिन वे प्रार्थना में परमेश्वर की हजूरी में नहीं जाना चाहते, आत्मिक रूप से अपनी मेहनत को बढ़ाना नहीं चाहते। अगर आप धीरे धीरे उस मंजिल तक पहुंचना चाहते हैं तो आधे घंटे की प्रार्थना बहुत है, लेकिन अगर आप जल्दी पहुंचना चाहते हैं तो आपको अपनी मेहनत को, प्रार्थना को, उपवास को बढ़ाना होगा। अगर आप अपने जीवन की मंजिल तक पहुंचना चाहते हैं तो परमेश्वर के साथ समय बिताएं, अपने रोल को अदा करें, अपने जीवन से मूल्य अदा करें, परमेश्वर के वचनों पर दिन रात ध्यान लगाएं, तब परमेश्वर आपके लिए आपके जीवन में अपने भेदों को खोलेगा और आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएगा। आमीन। यह घोषणा प्रेरित जी की तरफ से आपके लिए की गई है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मैं घोषणा करता हूं कि इस वचन के द्वारा आपके लोग आपके साथ अपने समय को बिताएं, अपनी आत्मिक मेहनत को बढ़ाएं और अपनी मंजिल तक पहुंचें, प्रभु यीशु मसीह के नाम में। आमेन, आमेन, आमेन। सबको जय मसीह की। God bless you. परमेश्वर आपको इस वचन के द्वारा 100 गुना फलों के साथ आशीषित करे। God bless you.